हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope अच्छे होंगे, अपना ज़िंदगी में अच्छा कर रहे होंगे और हमारा प्रेडिक्शन से रोजाना ढेर सारा पैसा बना रहे होंगे। इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे माल्टा टी टेन लीग के बारे में, जो कि खेला जाएगा BBL VS MSW के बीच में। ये मैच खेला जाएगा आज इवनिंग पाँच बजकर पंद्रह मिनट पे। तो दोस्तों, अगर आपको आज का इस मैच से भी लाखों रुपीस कमाना है तो मैच स्टार्ट होने से 30 मिनट पहले आपको एक्टिव रहना पड़ेगा हमारा Smart Fantasy Telegram Channel पर, क्योंकि आप लोगों को पता है टी टेन मैच की टॉस एंड लाइनअप की अपडेट आपको एक घंटा पहले मिल जाएगा। मतलब हमारा पास पूरा का पूरा एक घंटा समय है हर एक पॉइंट्स को अच्छे से समझने के लिए कि हम स्मॉल लीग के लिए क्या कॉम्बिनेशन रखें, जीएल के लिए हम क्या कॉम्बिनेशन बनाएं, मिनी ग्रैंड लीग में हम कौन सा कौन सा खिलाड़ी को ट्रॉम्पिक बनाकर आज भी ढेर सारा पैसा जीत सकते हैं। तो ये सब अपडेट मैं दूंगा अपना टेलीग्राम चैनल पर, ठीक है। तो जैसे कि मैं आप लोगों को बताया, मैच स्टार्ट होने से 30 मिनट पहले आपको हमारा Smart Fantasy Telegram Channel पर एक्टिव रहना पड़ेगा। बट अगर आपने अभी तक हमारा टेलीग्राम चैनल को ही ज्वाइन नहीं किया तो कैसे यहाँ पर एक्टिव रहोगे, सही कि नहीं? बट कोई बात नहीं, इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करने के बाद सीधा चला जाना इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे, आपको टेलीग्राम ज्वाइनिंग की लिंक मिल जाएगा। जैसे ही आप उस वाला लिंक पे क्लिक करोगे, नीचे ज्वाइन रिक्वेस्ट का बटन आएगा, उसमें क्लिक करना, डायरेक्ट आप हमारा टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर जाओगे। इतना कर लो भाई, इससे आपको फ्यूचर में ढेर सारा फायदा मिलने वाला है। तो जाओ डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे फटाफट जाके हमारा टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो। ओके, <clears throat> बात कर लेते हैं वेन्यू डिटेल। अभी तक इस ग्राउंड पे जितना सारा टी टेन का मैच खेला गया, अगर हम एवरेज स्कोर उठा के देखें कितना है, 128। देखिए बॉस, टी टेन जैसा मैच में अगर 100 प्लस स्कोर बन रहा है या 100 तक स्कोर बन रहा है ना, तो ऐसा वेन्यू को हम हाई स्कोरिंग ग्राउंड बोल सकते हैं। अब जिस जिस मैच पे हाई स्कोरिंग मैच होता है उसके आधार अगर आप अपना कॉम्बिनेशन बना रहे हो तो हमें ज़्यादातर टॉप ऑर्डर्स की बैट्समैन एंड टॉप ऑर्डर्स की अच्छा अच्छा ऑलराउंडर पे ध्यान देना है। बस सिलेक्टेड एक या दो बॉलर्स पिक कर लो और अपना कॉम्बिनेशन बना लो। तो आगे जाके मैं सब कुछ बताऊंगा, कौन सा बैट्समैन, कौन सा ऑलराउंडर, कौन सा सिलेक्टेड बॉलर सबको पिक करना है, सब कुछ मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ, ठीक है। बस इस वीडियो को कंटिन्यू वॉच करना। हाईएस्ट स्कोर 177, लोएस्ट स्कोर दोस्तों 94। तो इतना ही ध्यान में रखिएगा कि हाई स्कोरिंग ग्राउंड है, हमें ज़्यादातर ऑलराउंडर एंड बॉलर, सॉरी माफ करना, बैट्समैन लेके काम है। ओके, चेक कर लेते हैं लास्ट फोर मैचेस की डाटा जो कि इसी वेन्यू पर खेला गया था, तो ध्यान से देखना। इस वाला मैच पे फर्स्ट इनिंग में 135 बना था, सेकेंड इनिंग में दोस्तों ओनली 66। इस वाला मैच पे फर्स्ट इनिंग में कितना बना था, 79, सेकेंड मैच में दोस्तों 80। मैच चेंज हो गया था 6 ओवर में। ओके, इस वाला मैच पे 95 दोस्तों सेकेंड इनिंग में दोस्तों मैच चेंज हो गया था 9 ओवर में। इस वाला मैच पे 89 दोस्तों सेकेंड इनिंग में दोस्तों मैच चेंज हो गया था 9 ओवर में। तो आप लोग एक चीज नोट कर लो, ओनली ये वाला मैच छोड़ के बैक टू बैक तीन मैचेस में ना चेंज होते देख रहे हैं। इसका मतलब क्या है, ऑलमोस्ट 75% मैचेस में चेंज हो रहा है। ओके, मतलब जो भी टीम टॉस जीतेगा वो चेंज करना पसंद करेगा। क्लियर ना? तो ये बस क्लियर करने के लिए मैं आप लोगों को लास्ट फोर मैचेस के डाटा दिखाया, ताकि आप लोग इतना समझ में आए कि कौन सा टीम से आपको ज़्यादा प्लेयर लेना है। जो टीम चेंज करने के लिए आएगा उस टीम को हमें सपोर्ट करना है। ओके, अब हम चेक करेंगे दोनों टीम्स की रिसेंट मैचेस की परफॉर्मेंस। तो BBL की अगर हम बात करें, दो में से दोस्तों एक मैच जीता है, एक मैच हारा है। इनका लिमिट हम चेक करेंगे। अब देख लो, दस ओवर खेला था दोस्तों, 161 बनाया था और ये मैच जीता है। दस ओवर दोस्तों यहाँ पर भी खेला है, बट कितना बनाया, 87। यहाँ पर भी दोस्तों पूरा दस ओवर खत्म किया था, कितना बनाया, 146। ठीक है, ये मैच दोस्तों विन किया, ये मैच हारा है, ये मैच दोस्तों विन किया है। जब दोस्तों विन कर रहे हैं ना, दोनों मैच में पहले बैटिंग किया था, ठीक है, और जब दोस्तों हारा है इनका टीम तब दोस्तों बाद में बैटिंग किया था। मतलब ये टीम अगर पहले बैटिंग करते तो आराम से 130 प्लस स्कोर जाना चाहिए, 140 प्लस भी जा सकते हैं। और अगर यही टीम अगर दोस्तों चेजिंग में आएगा ना तो फंस जाएगा, 90 भी नहीं बना पाएगा। तो ये पॉइंट नोट करना जरूरी है, जो कि आपको हार कोई नहीं बताएगा, सिर्फ डाटा दिखाकर निकल जाएगा। अब हम दूसरा टीम की चेक करते हैं, ओके ना। लगातार अगर हम चार मैच की देखें तो तीन हारा है दोस्तों, एक जीता है। इनका भी हम लिमिट चेक कर लेते हैं। 148 बनाया था सेकेंड इनिंग में, फिर दोस्तों 172 बना दिया था फर्स्ट इनिंग में, फिर दोस्तों 107 बनाया था। तो अगर हम स्कोर के मामले में देखें ना, दोनों टीम्स एक जैसा है, दोनों टीम एक दूसरे पे भारी पड़ सकते हैं, दोनों टीम 50-50 है मेरे भाई, ठीक है। जो आपका कॉम्बिनेशन रहेगा, आपका कॉम्बिनेशन 6 और 5 का होना चाहिए, ओके। ऐसा नहीं कि एक टीम से आपने दो प्लेयर ले लिया और दूसरा टीम से आपने नौ खिलाड़ी ले लिया, ऐसा करके कॉम्बिनेशन बनाओगे तो पूरी तरह से आपका पैसा बर्बाद हो जाएगा। तो देखिए बॉस, ग्राउंड में आप लोगों को बताया कि हाई स्कोरिंग ग्राउंड है, कितना स्कोर बन सकते हैं वो भी मैं आप लोगों को बताया, दोनों टीम्स की रिसेंट परफॉर्मेंस कैसा रहा वो भी मैं आप लोगों को बताया, इसके आधार हमारा कॉम्बिनेशन क्या होना चाहिए वो भी मैं आप लोगों को बताया, ठीक है। अब कॉम्बिनेशन तो हमारा कुछ काम की नहीं है ना, उस कॉम्बिनेशन पे हमें कौन सा कौन सा प्लेयर्स को पिक करना है, किस खिलाड़ी को हम कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। तो ये सब जानने के लिए आपको चेक करना पड़ेगा हर एक प्लेयर्स की डाटा। तो चलो अब हम वही चेक करेंगे। बीबीएल की साइड से सबसे पहले आपको मिल जाएगा दानिश सिद्दीकी। इन्होंने 20 मैचेस खेला अपना टी टेन करियर में, 22 के एवरेज में रन बनाया और दोस्तों 15 विकेट भी है इनके नाम पे। बैटिंग से देख लो रिसेंटली बहुत तगड़ा फॉर्म में है, बॉलिंग से भी दोस्तों अच्छा फॉर्म में है। तो इनको ना स्मॉल लीग में पिक करने के साथ साथ आप चाहो तो कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। देखो बॉस, मैं एकदम क्लियरली सब कुछ आप लोगों को समझा रहा हूँ, फिर भी अगर आप लोग नहीं समझ पाओगे ना तो भाई मैं और क्या बोलूँ यार, ठीक है। पूरा वीडियो देखोगे तो मज़ा आ जाएगा। टीम बनाओगे खुद का दम पर, किसी का टीम कॉपी करने का जरूरत नहीं है, ठीक है। आजिम साथी की अगर हम बात करें, 52 मैचेस खेला है, 20 के एवरेज में रन बनाया, 22 विकेट लिया। रिसेंटली बैटिंग से दोस्तों अच्छा किया है इन्होंने, बट इस सीरीज में अभी तक इनको बॉलिंग करने का चांस नहीं मिला, ठीक है। बट ये भी दोस्तों एक ऑलराउंडर की तरह काम करते हैं, तो अपना स्मॉल लीग टीम पे ये प्लेयर भी होना जरूरी है, क्लियर। गौरव की अगर हम बात करें, 43 मैचेस खेल लिया, 21 के एवरेज में रन बनाया, 4 विकेट लिया दोस्तों। रिसेंटली बॉलिंग भी कर रहे, बैटिंग भी कर रहे, बैटिंग से भी देख लो बहुत तगड़ा फॉर्म में है, तो इनको भी आपको अपना स्मॉल लीग टीम पे लेना है और इनको भी चाहो तो आप कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकती हो। तीन खिलाड़ी दोस्तों अभी तक हमने बात की और तीनों खिलाड़ी आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक बनेगा, ओके ना। नेक्स्ट प्लेयर आपको मिल जाएगा नरेंद्र नेगी, 76 मैचेस खेल लिया, 21 के एवरेज में रन बनाया, 39 विकेट है दोस्तों। रिसेंटली चार मैचेस में परफॉर्म नहीं कर पाया, बट जिस मैच में दोस्तों परफॉर्म किया था 100 प्लस स्कोर बना दिया था, ठीक है। और बॉलिंग करते दोस्तों लगातार मैचेस में विकेट चटकार है, तो आपका स्मॉल लीग टीम पे होना चाहिए और आप चाहो तो इनको भी कैप्टन नहीं तो वाइस कैप्टन बना सकते हो। ये सबसे सेफ ऑप्शन रहेगा स्मॉल लीग टीम की कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए, क्योंकि पूरा का पूरा दो ओवर दोस्तों बॉलिंग कर रहे हैं एंड बैटिंग आएगा तो 20-25 रन आराम से ठोक सकते हैं, ठीक है। फिर आपको मिल जाएगा आ, पी कोहग, जिन्होंने 32 मैचेस खेला है, 10 के एवरेज में रन बनाया, ट्वेल्व का दोस्तों इनका नाम पे विकेट है। ना बैटिंग से ना बॉलिंग से रिसेंटली अच्छा कर रहे, इसलिए हम इस प्लेयर को ड्रॉप करेंगे, ओके। फिर दोस्तों इस प्लेयर का भी कुछ भी डाटा नहीं है, आप लोग देख लो, ना बैटिंग ना बॉलिंग, तो इसको भी हम ड्रॉप करते हैं। नेक्स्ट आपको मिल जाएगा दोस्तों, माफ करना नरेंद्र नेगी यहाँ पर रिपीटेड हो गया, सॉरी देवेंद्र नेगी है, माफ करना, ठीक है। देवेंद्र नेगी दोस्तों 38 मैचेस में 35 विकेट लिया। आप लोग देख सकते हो लगातार मैचेस में इनको भी विकेट मिल रहे हैं, तो स्मॉल लीग के लिए one of best important pick होने वाला है। प्रदीप की अगर हम बात करें 12 मैच में दोस्तों 4 का एवरेज है, कुछ भी नहीं, इसको हम ड्रॉप कर देते हैं। सूरज की अगर हम बात करें 38 मैचेस में दोस्तों 17 विकेट लिया है इन्होंने, लगातार मैचेस में एक से ज़्यादा इनको विकेट नहीं मिला, तो ये एक एवरेज पिक बनेगा, मैं इसको दोस्तों ड्रॉप ही करूंगा, ओके।
नेक्स्ट दोस्तों आपको मिल जाएगा एम मुकेश, इन्होंने अपना करियर में एक ही मैच खेला है और उसमें दोस्तों विकेट ले रहा है, बाकी जीएल में ट्राई कर लेना। फिर दोस्तों आपको मिल जाएगा जाहिदुल इस्लाम, आठ मैचेस में चार विकेट लिया दोस्तों, ये भी थोड़ा बहुत स्मॉल लीग पिक है, इंपॉर्टेंट होना चाहिए, ठीक है। ये था दोस्तों बीबीएल टीम की प्रोबेबली प्लेइंग इलेवन, साथ ही साथ हर एक प्लेयर्स की डाटा। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया कि कौन सा प्लेयर्स को लेना है, कौन सा प्लेयर्स को ड्रॉप करना है, ठीक है। और यही तो होता है भाई फैंटेसी की गेम। बात कर लेते हैं डेथ ओवर्स बॉलर्स की। सुरेश दोस्तों नंबर दस में कराएगा, ठीक है। नरेंद्र नेगी दोस्तों नंबर नाइन पे कराएगा, ठीक है। दिनेश दोस्तों आठ नंबर पे कराएगा, गौरव दोस्तों सात नंबर पे कराएगा, ठीक है। तो ये जो चार बॉलर्स है ना, चार बॉलर्स दोस्तों इंपॉर्टेंट रहेगा, इनमें से नरेंद्र एंड गौरव जो कि दो ऑलराउंडर है, टॉप ऑर्डर्स के बैट्समैन है, ठीक है। ओपनिंग में दोस्तों कौन कौन डालेगा यहाँ पर देख लो, ब्रैकेट में मैं ओवर की नंबर डाल के रखा हूँ, आप लोग चाहो तो इस पेज का स्क्रीनशॉट लेकर रख सकती हो, क्योंकि टी टेन मैचेस में डेथ ओवर्स बॉलर्स दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट होता है, लास्ट में विकेट जाने का पूरा चांसेस रहता है, तो ध्यान में रखिएगा ये पॉइंट, ठीक है। अब हम चेक करेंगे ऑपोजिट टीम की एम एस डब्ल्यू के साइड से। सबसे पहले आपको मिल जाएगा रॉकी, ठीक है। इन्होंने अपना करियर में फोर्टी नाइन मैचेस में ट्वेंटी सिक्स एवरेज में रन बनाया, तीस run, forty three run, चौदह रन, नौ रन, तैतीस रन। स्मॉल लीग में एक इंपॉर्टेंट पिक बनने वाला है, ओके। नेक्स्ट दोस्तों आपको मिल जाएगा अजिन सोनम, थर्टी टू मैचेस खेल लिया, फोर्टीन के एवरेज में दोस्तों रन बनाया, ट्वेंटी फोर विकेट इनके नाम पे, बैटिंग बॉलिंग दोनों से अच्छा कर रहे हैं, तो ये भी दोस्तों आपका स्मॉल लीग टीम का हिस्सा होना चाहिए। जतिन जॉनी की अगर हम बात जॉनी की अगर हम बात करें, आठ मैचेस में बीस का एवरेज है, तीन विकेट लिया दोस्तों, बैटिंग से ठीक ठाक है, फिफ्टी फिफ्टी चांस है कि मैं इसको पिक करूं या दोस्तों ड्रॉप करूं। फाइनल अपडेट मैं अपना टेलीग्राम चैनल पर कर दूंगा, मैं थोड़ा बहुत कंफ्यूज हूं इनको लेके, ठीक है। तो फाइनल अपडेट के लिए टेलीग्राम को ज्वाइन करना, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। नेक्स्ट दोस्तों आपको मिल जाएगा आ, रोशन लॉरेंस, इन्होंने अपना करियर में 23 मैचेस खेल लिया, 12 के एवरेज में दोस्तों रन बनाया, बैटिंग से उतना खास नहीं है, एवरेज पिक बनेगा, जीएल वगैरह में आप ट्राई कर सकती हैं इनको, ओके। सहजीत सुकुमारन की अगर हम बात करें, 40 मैचेस खेल लिया दोस्तों, 15 के एवरेज में रन बनाया एंड 27 विकेट है इनके नाम पे। ये बैटिंग से तो अभी कुछ नहीं कर रहे बट बॉलिंग से अच्छा कर रहे, इसलिए आपका स्मॉल लीग टीम का हिस्सा होना चाहिए। जोसेफ की अगर हम बात करें, सात मैच में चार विकेट दोस्तों, ठीक है। थोड़ा इनके बारे में मैं कंफ्यूज हूँ, अगर इनके साइड से आ, जोसेफ मिलाकर पांच बॉलर खेलता है तो मैं जोसेफ को पिक करूंगा, बाकी अगर ये मतलब पार्ट टाइम बॉलर हिसाब मतलब खेलता है ना तो दोस्तों मैं इसको ड्रॉप कर दूंगा। फाइनल अपडेट के लिए टेलीग्राम को ज्वाइन करना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट दोस्तों आपको मिल जाएगा एस जॉय, 53 मैचेस में 50 विकेट लिया दोस्तों, लगातार मैचेस में विकेट ले रहे तो आपका स्मॉल लीग टीम का हिस्सा होना चाहिए। जीबिन की अगर हम बात करें, 14 मैचेस खेला दोस्तों, 7 के एवरेज में रन बनाया, बॉलिंग से भी कुछ नहीं है, इनको हम ड्रॉप कर देते हैं। ये कारिम की अगर हम बात करें, 5 मैचेस में 2 के एवरेज 1 विकेट, इनको भी दोस्तों हम ड्रॉप कर देते हैं। जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है उसी के लिए हम बात करेंगे, फालतू प्लेयर को दोस्तों भाई छोड़ देते हैं, ठीक है। ये भी कुछ भी नहीं है, ड्रॉप कर दो। फिर दोस्तों ये भी कुछ भी नहीं है, 12 मैच में 5 विकेट, ये भी कुछ भी नहीं है, ठीक है। बात कर लेते दोस्तों इनके साइड से डेथ एंड ओपनर्स बॉलर्स की, तो आपको मिल जाएगा ए करीम, इंपॉर्टेंट पिक नोट करना। जब जीबिन दोस्तों इंपॉर्टेंट रहेगा। फिर दोस्तों एस रॉय 8 नंबर ओवर डाल रहे हैं एंड ए सोनम दोस्तों 7 नंबर ओवर डाल रहा है। बाकी कौन कितना नंबर ओवर पे करवा रहा है विकेट में दोस्तों लिखा हुआ है, आप लोग चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो, वीडियो को पॉज करके आप लोग दोस्तों नोट डाउन कर सकते हो, ठीक है। तो भाई ये रहा कंप्लीट मैच प्रेडिक्शन, ग्राउंड के बारे में बताया, दोनों टीम्स की परफॉर्मेंस के बारे में बताया, प्लेयर्स के बारे में आप लोग को जानकारी दे दी, death over and openers overs के बारे में दोस्तों मैं आप लोग बता दिया। अब चलो हम देख लेते हैं क्या रहेगी हमारा फैंटेसी टीम। ओके, तो देखिए बॉस, आ, मैं आप लोगों को एक सजेशन दूंगा कि ये जो टीम आप लोग देख रहे हो, इस टीम के साथ आप लोग हेड टू हेड ज्वाइन मत करना, 3 member 4 member and mini GL join कर लेना। बट हाँ, ये मेरा फाइनल कॉम्बिनेशन बिल्कुल नहीं है, ओके ना। मेरा फाइनल कॉम्बिनेशन आफ्टर टॉस, जैसे ही लाइन अप अपडेट हो जाएगा ना, तब मैं Smart Fantasy Telegram Channel पर प्रोवाइड करूंगा, ओके। तो ये कॉम्बिनेशन अभी फिलहाल सेव कर लो और जो भी चेंजेस करूंगा मैं सीधा अपडेट आप लोगों को मिल जाएगा Smart Fantasy Telegram Channel पर। तो आपने वीडियो को कंप्लीट वॉच कर लिया, आप चला जाओ इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे आपको टेलीग्राम ज्वाइनिंग की लिंक मिल जाएगा, उस पर लिंक पर क्लिक करो, नीचे ज्वाइन रिक्वेस्ट का बटन आएगा, उसमें क्लिक करके आप हमारा Smart Fantasy Telegram Channel को ज्वाइन कर लो। चलो भाई टाटा बाय बाय, वहीं पर हम मिलते हैं final team and final update के साथ।